Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Rajasthan के इतिहास और संस्कृति में चैप्टर नंबर टेन राजस्थान की पर्यटन स्थल हम लोग कर रहे हैं, जिसमें आज हम करने वाले हैं जोधपुर जिला, करौली जिला और कोटा जिला। तो चलिए इन तीन जिलों के बारे में हम बहुत अच्छे से ध्यान से क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में देखेंगे, पढ़ेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मेहरानगढ़ किला कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ का किला कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में 125 मीटर ऊंची सीधी पहाड़ी पर स्थित है। तो मेहरानगढ़ का किला जो है वह जोधपुर में स्थित है। चित्रित दीवारों के लिए प्रसिद्ध मोती महल, फूल महल और शीश महल किस किले का हिस्सा है? यानी मोती महल, फूल महल और शीश महल, इनकी दीवारों पर चित्र जो है वह बनाए गए हैं। तो यह किस किले का हिस्सा है? तो मोती महल, फूल महल और शीश महल यह मेहरानगढ़ किले का ही हिस्सा है, जो कहाँ है? जोधपुर में। जोधपुर में स्थित जसवंत थड़ा का निर्माण किसने और क्यों करवाया था? जोधपुर में स्थित जसवंत थड़ा का निर्माण किसने और क्यों करवाया था? यह महाराजा जसवंत सिंह के उत्तराधिकारी सरदार सिंह ने जसवंत सिंह की ही स्मृति स्मारक के रूप में बनवाया था। तो जसवंत थड़ा जो है वह महाराजा जसवंत सिंह की स्मृति स्मारक के रूप में बनवाया गया। किसने बनवाया? सरदार सिंह ने बनवाया। कहाँ पर? जोधपुर में। राजस्थान का ताजमहल किसे कहा जाता है? राजस्थान का ताजमहल किसे कहा जाता है? तो देखिए, जसवंत थड़ा को ही राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है, जो जोधपुर में स्थित है। जोधपुर स्थित मंडोर रावण के ससुराल के नाम से प्रसिद्ध स्थान प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? जोधपुर में स्थित मंडोर जो है वह रावण के ससुराल के नाम से प्रसिद्ध स्थान प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? यह मांडवपुर के नाम से जाना जाता था, जिसका वर्तमान में क्या हो गया है नाम? मंडोर। प्राचीन काल में यह मारवाड़ की राजधानी रही। राजस्थान में रावण का मेला कहाँ और कब लगता है? राजस्थान में रावण का मेला कहाँ और कब लगता है? यह मंडोर में लगता है, जोधपुर में है जो, और होली के दूसरे दिन लगता है। नेक्स्ट देखिए, कायलाना झील कहाँ स्थित है? कायलाना झील कहाँ स्थित है? यह जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर स्थित है। कायलाना झील जो है वह कहाँ स्थित है? जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर।
माचिया सफारी उद्यान नामक पक्षी विहार, ठीक है, तो माचिया सफारी उद्यान जो है वो पक्षी विहार है। यह कहाँ है? तो यह जोधपुर में ही है। जोधपुर में जैसलमेर मार्ग पर कायलाना झील से एक किलोमीटर दूर स्थित है माचिया सफारी उद्यान। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 41, ग्यारह सौ उनसठ ईस्वी में जल स्रोत के तौर पर विकसित बालसमंद झील कहाँ स्थित है? तो राजसमंद झील के बारे में तो आपने पढ़ा, बालसमंद झील जो है वह जोधपुर में जोधपुर मंडोर रोड पर स्थित है, ठीक है। तो बालसमंद झील जो है वह जोधपुर मंडोर रोड पर स्थित है। चलिए जोधपुर जिले से संबंधित सभी क्वेश्चन जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट देखिए करौली जिले से संबंधित पर्यटन स्थल केला देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो सभी जानते हैं करौली में स्थित है। करौली के बाहर 25 किलोमीटर दूर त्रिकूट पहाड़ियों के मध्य काली सिंध नदी के किनारे स्थित है। देवी के नौ शक्ति पीठों में एक मानी जाने वाली केला देवी का मंदिर कब स्थापित हुआ था? देवी के नौ शक्ति पीठों में मानी जाने वाली जो केला देवी हैं उनका मंदिर कब स्थापित किया गया? 1100 ईस्वी में स्थापित किया गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 44, केला देवी मंदिर में वार्षिक रूप से मेला कब आयोजित किया जाता है? केला देवी मंदिर में वार्षिक रूप से मेला कब आयोजित किया जाता है? तो यह चैत्र माह में आयोजित किया जाता है। केला देवी के मंदिर के साथ स्थित हनुमान जी का मंदिर है, जिन्हें स्थानीय रूप से क्या कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन बहुत बार हम देख चुके हैं, लांगुरिया कहा जाता है। करौली जिले में स्थित श्री महावीर जैन मंदिर, इसमें मेले का आयोजन कब किया जाता है? तो महावीर जैन मंदिर कहाँ है? करौली जिले में। और मेले का आयोजन जो है, आयोजन चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से वैशाख कृष्ण पक्ष प्रथमा तक आयोजन इसका होता है। मेहंदीपुर बालाजी मंदिर, जहाँ की मान्यता के अनुसार पागल व बीमार लोगों को स्वस्थ किया जाता है, राजस्थान के किस जिले में है? तो मेहंदीपुर बालाजी मंदिर कहाँ है? यह करौली में स्थित है, मेहंदीपुर गांव में।
नेक्स्ट देखिए, तो अभी तक हमने जो क्वेश्चन किए हैं वो सभी क्वेश्चन जो हैं वो आप लोग याद भी कर चुके हैं, सभी क्वेश्चन आप लोगों को आते भी हैं, तो कोई भी परेशानी की बात नहीं होगी कि हम इतने सारे क्वेश्चन जो है वो कैसे करेंगे, क्योंकि सभी चीजें जो हैं वो आप लोग याद कर चुके हैं। कोटा बैराज नामक जल संग्रह स्थल किस नदी पर स्थित है? तो कोटा बैराज नामक जल संग्रह चंबल नदी पर स्थित है कोटा में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 49, कोटा बैराज के निकट स्थित कंसुआ मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? तो इसका आंसर क्या है? यह भगवान शिव को समर्पित है। कोटा बैराज के निकट स्थित कंसुआ मंदिर जो है वह किसको समर्पित है? भगवान शिव को। मंदिर में दुर्लभ चौमुखी शिवलिंग भी स्थापित है। नेक्स्ट देखिए, मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ज्योग्राफी में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, कोटा से 50 किलोमीटर दूर रावत भाटा मार्ग पर स्थित सेलझर व कोलीपुरा गिरधरपुरा होते हुए दर्रा गांव तक मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य जो स्थित है। ठीक है, बस इतना याद रखना है आपको कि मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है, कोटा में। मुकुंदरा बाघ अभ्यारण्य में बाघ के अतिरिक्त कौन से अन्य जीव देखने को मिलते हैं? तो यहाँ बाघ तो मिलता ही है, इसके अलावा पैंथर, भालू, हिरण, जंगली सुअर, लोमड़ी, सियार, ये सभी प्रवासी पक्षी जो हैं वह भी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 52 है, जग मंदिर और किशोर सागर का निर्माण किसने और कब करवाया था? जग मंदिर और किशोर सागर का निर्माण जो है वह किसने करवाया था? तो यह कोटा महाराव दुर्जनशाल सिंह की महारानी और उदयपुर की राजकुमारी बृज कंवर द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। कब करवाया गया था? 1743 से लेकर 1745 तक। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53, कोटा स्थित अभेड़ा महल का निर्माण कब व क्यों किया गया? कोटा स्थित अभेड़ा मार्ग का निर्माण कब किया गया और क्यों किया गया? इसका निर्माण 18वीं शताब्दी में शाही आरामगाह के तौर पर कोटा से 8 किलोमीटर दूर जो है वह स्थित किया गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 54, अभेड़ा महल में कृत्रिम जलाशय किसने बनवाया था? अभेड़ा महल में कृत्रिम जलाशय किसने बनवाया था? तो यह जलाशय राजकुमारी धीर दे द्वारा बनवाया गया था। राजकुमारी धीर दे द्वारा कृत्रिम जलाशय बनवाया था अभेड़ा महल में।
अभेड़ा महल के कृत्रिम जलाशय में किसके शासनकाल में मगरमच्छों की विभिन्न प्रजातियों को पाला गया, जिस कारण यह तालाब जो है वह प्रसिद्ध है? महाराव उम्मेद सिंह द्वितीय के शासनकाल में अभेड़ा महल के कृत्रिम जलाशय में मगरमच्छों की विभिन्न प्रजातियों को पाला गया, इसीलिए यह तालाब प्रसिद्ध है। तो आज हमने तीनों जिलों को कंप्लीट किया, जोधपुर जिला, करौली जिला और कोटा जिला। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के तीन जिले हैं उनको एक साथ कंप्लीट करेंगे, नागौर, पाली और बीकानेर। तो जल्दी से ही मेरा भी यही मानना है कि मैं जल्दी से इनको कंप्लीट करवा दूं ताकि आप लोग बार-बार इनकी रिवीजन भी आगे कर सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.